कुछ जी के कुछ मुश्ट इंपोर्टेंट कुछन है जो इल्जाम में बहुत ही पूछे जाते हैं यूपी एन एक्चम सीट्च में कई बार पूछे गए पहला कुछन हमारा क्या कहता है भारत में राष्टपती निंकित में से किसके दवरा चुना जाता है तो वह निर्वा लाख वेतन में ठीक पांच लाख वेतन में अपन्सनल देखते हैं अगला करते हैं लोग राष्पति महें RS कितना क्लछ में मिलता फीक है किए 16000 लॉपइय मिलता है ऑफो 750000 में मिलते हैं संब लगडी हमारा क्यां सब्सक हाए सी लग 20 होर, शग 19は घृवर्म कुछन हमारा क्या है भारती समिधान के सत्तरवे संसोधन द्वारा भारत की राश्च्पती के चुना में किंदो किंद्र सासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है ठीक है इसमें चार आपसन है चार आपसन में से कोई एक आपसन सही है ठीक है पहले आपसन म आपका सही है तो हो है दिल्ली वा पंडू चेरी आपसे नंबर भी सही है इसको हम लोग टीक करते हैं अगले कुस्टन की तरफ चलते हैं निल्मिखित में से कौन भारत के राष्टपती के चुना में भाग नहीं ले सकता तो कौन नहीं ले सकता इसमें चार आपसन है कोई एक परिसद ठीक है ये हमारा सही है आईए अगले कुस्टन की तरफ चलते हैं भारत में केंदरी मंत्रियों को गुपनियता कि सफ़त किसके द्वारा दिलाई जाती है ठीक है तो किसके द्वारा दिलाई जाती है चार आपसन है कोई एक आपसन आपका सही है ठीक है पहले में प पति के दुवारा दिलाई जाती है सपत्थी एक चुनावा में इन में से किस की सलाह दी जाती है तो कौन है इसमें चार आपसन है उपराश्ट पति है चुनावा योग लोगसभा अधियाच सर्वोच नयाया ले तो कौन सर्वोच सही है आईये हम आपको एंसर बताते है ठीक अजयाओ बढते हैं तो आफ nga कंवान्बर डी शर्वोच नेया अले खीँ है सर्वोच नेया अले खीए अगले नाम आपकरके समय राश्ट पत्वरक्त की उमन दिखेहार को कितना रुपया जमान करना पड़ता है ठीक है तो कितना रुपए जमा करना पड़ता है जमानत के तौर पे तो इसमें चार अपसन है कोई एक आपसन आपका सही होगा ठीक है तो आए देखते हैं आपसन नंबर सी आपसन नंबर सी में क्या है 15,000 रुपए तो यह हमारा सही है ठीक है तो जमा कितना रूपए जमा कराना पड़ता है 15,000 रूपए ठीक है आई अगले कुर्शन के तरब चलते हैं लोग सब लाभ के पद का निर्माड इन में से कौन करता है ठीक है तो लाभ के पद का निर्माड कौन करता है पहला राश्ट पती एवं राजिपाल दूसरा संगी संसत तीस इसमें चार आपसन है कोई एक आपसन आपका सही होगा तो आपसन नमबर 20 संगी संसत ठीक है लाभ के पद का निर्माड संगी संसत करता ठीक है अगला कुछने भारत की प्रथम राश्ट पती के रूप में डाक्टर राजेंद प्रसाद का चुनाव किस प्रकार किया गया इसमें कोई चार आपसन है एक आपसन सही है तो आपसन नमबर 20 सही हमारा क्या है समीधान सभाद्वारा किया था राजेंद प्रसाद का चुनाव ठीक है आई अगले कुछन के तरफ चलते हैं अगला कुछन देखते हमारा क्या कहता है किसी मित्यू डंड पर अपराधी को स तो आपसन नमबर जो है भी हमारा सही है तो इसके द्वारणों केवल राष्ट प्रती में होता है केवल राष्टर प्रती अपसन नमबर भी ठीक है अगले कुछन के त exhale त्छलते हैं देखते हैं अगला कुछन हमारा क्या कहता है राश्ट्रती इनमे किस सूची के स्थारी नहीं कर सकता ठीक है तो चार आप सग्सना में से सभी होगा ठीक है पहला है संगी सब्सक्राइब सदस्क्राइब करें संवर्ति सुच्राइब टोनों देगे है राज्यसूची तो नहीं तो आपसाना भी से ठीकर राज्यसूची नियुक्तिम के चलते हैं अगला कुश्च्छन देखतें हमारा क्या कहता है निलमिखित में से किस परिस्थिती में राश्पति अध्याधेश जारी नहीं कर सकता तो ये ज़ाए कोई एक आ मैं हो जब दोनों सत्र में ना हो तो इसमें कोई एक आप्सन से हो तो जब दोनों सत्र इसमें कि कि एक आप्स यह थाया और चार आपसें कोई एक आपसें ही सही होगा है एक आपसें ही हो गाध्या मतलब अनुच्षेद पुछ रहे हैं तो कौन सो होगा 123 अपसर नंबर बी अपसर नंबर भी हमारा थे जितने भी गुश्चन बतारें सब इंपोर्टेंट हैं अप लोगफ इसे कल लो यूप णे चम श में सदन के विधा अधिवेशन ना रहने की स्थिती में उप्युक्त तीनों स्थिती में तो कौन सा है सदन के अधिवेशन ना रहने की स्थिती में करता है अध्यादेश जारी नहीं कर सकता ठीक है कुस्ट्ट नमबर 16 राष्टपती द्वारा जारी एक अध्यादेश संसत क सद्र सुरू होनी के बाद कितनी समय तक रख जाना वस्यक है तो कितनी छो सब तक कि तो पहले में एक सप्ता है दूसरे में छे सप्ता तीसरे में भी एक महीना दो महीना तो कितनी छे सप्ता होते हैं टोटल ठीक है समितक रखा जनावस्यक है अगला कुछ ने अध्य देश जारी करने का अधिकार राश्पती का कौन सा अधिकार है ठीक है पहला विधाई अधिकार प्रसासनी का अधिकार नयाई का अधिकार वेक्ति अधिकार ठीक है तो इसमें कौन सा होगा विधाई अधिकार आपसन अगला कुछ ने संविधान के किस अनुच्छेत के अंतरगत राष्ट पति संग्या मंत्री परिसद की सला मानने के लिए बाध्य है तो इसमें विचार आप सने पहला चोहत्तर दूसरा पचासी तीसरा चीयासी और चौथा क्या है नावासी है तो इसमें से कोई यह कि आपसन आपका सही होगा तो वो है आपसन नंबर ए चोहत्तर ठीक है 74 अगला कुश्चन है राष्ट पती निल्मखित में से किसके परामर्स पर अपातकाल की उदो उदो सड़ा कर सकता है ठीक है इसमें भी चार आपसने प्रधान मंत्री की मोखिक परामर्स पर प्रधान मंत्री तथा मंत्री मंदल के लिखित परामर्स पर अगला कुश्चन देखते हैं लोग अगला कुश्चन के भारत एक गड़तंत्र है इसका क्या मतलब है भारत एक गड़तंत है इसका क्या मतलब है तो पहला है सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है भारत में संसदी सासन विवस्ता है भारत में वनसानुगत सासन नहीं है भारत राज्यों का संग है तो आपसे नंबर सी भारत में वनसानुगत सासन नहीं है ठीक है आपसे नंबर सी सही है भारत एक गड़तन थे इसका मतलब है भारत में वनसानुगत सासन नहीं है अगला कुशन हमारा क्या है आए देखते हैं ठीक है अगला कुशन अब य